नमो नमो दर्शकों, कैसे हैं आप सब? बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel रीति रिवाज vijeta में। दर्शकों, इस 24 जनवरी 2019 को अभी सकट चौथ का व्रत आ रहा है, जिसे हम संकट चतुर्थी या फिर तिलकुटा चतुर्थी के नाम से भी जानते हैं। तो इस व्रत के बारे में आपने क्या-क्या नियम लागू होते हैं, आपने क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, उद्यापन कैसे करना चाहिए और पूरा जो विधि विधान है वो मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था, लेकिन इसकी जो कथा है वह मैं आज इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। पूरा वीडियो अंत तक देखिएगा दोस्तों। वीडियो शुरू करने से पहले कहना चाहूंगी, जो दर्शक आज मुझे पहली बार देख रहे हैं मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। नीचे रेड बटन दिख रहा है उसे दबाइए, घंटे के निशान को दबाइए, ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं वो सबसे पहले आपको मिले और आप मेरा कोई भी वीडियो मिस ना करें। तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों। सकट चौथ की जो व्रत की जो कहानी है वो इस प्रकार है। एक बुढ़िया माई थी, वह तिल सकट माता का जो हर चौथ, हर चौथ का जो व्रत करती थी। तो जो उसका जो बेटा है वो काफी गरीब थे, वो लकड़ियां लकड़हारा था, लकड़ियां चुन चुन के लेके आता था। तो वह हर चौथ को तिलकुटा बनाती थी, तिल और गुड़ का तिलकुटा बनाया करती थी, उसके लड्डू बनाती थी। व्रत में अपने बेटे के नाम के वो व्रत करती थी कि उसकी लंबी आयु हो। लेकिन जो उसके आस पड़ोसन जो पास की जो पड़ोसन होती है वो उसके बेटे को भड़का देती है, जो तेरी माँ है तू तो इतनी मेहनत कर करके कमा पैसे कमाता है और वो हर महीने तिल के लड्डू बना बना के खाती है। तो वो आ जाता है, जब सिखा दिया उसको तो फिर वो आता है अपनी माँ के पास, बोलता है कि मैं तो घर छोड़ के जा रहा हूँ। वो बोलती क्यों, क्या हो गया बेटा, क्या मेरे से क्या गलती हो गई? बोलता है नहीं नहीं मैं तो बस जा रहा हूँ, बस मैं वो मेरे को बस कुछ नहीं है, बस मैं तो घर छोड़ के जा रहा हूँ। तो फिर वो बहुत विलाप करती है, लेकिन वो नहीं मानता है। तो फिर वो बोलती है कि उसको एक दो पोटली पकड़ा देती है, एक में चावल होते हैं, एक में तिल होते हैं, और बोलती है कि बेटा तू ये ले जा और मैंने हमेशा तेरी लंबी आयु के लिए, तेरी तरक्की के लिए मैंने व्रत करे हैं, लेकिन तुझे कुछ पड़ोसनों ने जो भड़का दिया है उस वजह से तू मुझे छोड़ के जा रहा है। वो बोलते हैं नहीं नहीं मेरे को तो जाना है, और तुझे अगर कहीं पे भी तेरे को तेरे ऊपर कोई कष्ट आए और अगर मैंने तेरे नाम के सच्चे व्रत रखे हैं, सिर्फ तेरे लिए रखे हैं, तो तू वहां पे ये तिल और चावल बखेर के बैठ जाना, जो कष्ट है वो तेरा दूर हो जाएगा। वो उनको लेके चला जाता है। तो जैसे जा रहा हो तो वो बहुत, बहुत उसके रास्ते में एक भारी नदी आती है। तब वो क्या करता है, वो तिल और चावल वहां पे फेंक, वहां पे डाल के वो बोलता है कि हे भगवान, अगर मेरी माँ ने मेरे नाम की अगर चौथ के व्रत किए हैं, अगर वो मेरे ही नाम के व्रत रखती तो मुझे इसमें से रास्ता मिल जाए। उसको रास्ता मिल जाता है। फिर वो आगे चलता है, वहां पे एक सांप फन, जंगल में सांप फन बिछाए बैठा होता है। वहां देख के फिर वो ऐसी करता है, वो तिल और चावल बखेर के बोलता है कि हे चौथ माता, अगर मेरी माँ ने मेरी मेरे लिए ही व्रत किए हो, मेरी आयु वृद्धि के लिए व्रत किए हो, तो मुझे रास्ता मिल जाए। तो जो सर्प देवता होते हैं वो वहां से चले जाते हैं। तो ऐसे करते करते वो अपना रास्ता तय करता हुआ आगे बढ़ता रहता है। फिर एक जगह देखता है एक बुढ़िया माई होती है, वो रो रही होती है और मीठे पूड़े बना रही होती है, जो चिल्ले बोलते हैं हम जिनको, वो बना, बनाती जाती होती है और रोती जाती होती है। तो वो बोलते हैं कि बुढ़िया माई तुम ऐसे क्यों रो रही हो? तो वो बोलती है कि हमारे जो गाँव में है यहाँ पे जब कुम्हार का जो आवा जो पकता है उसमें हर दिन किसी न किसी के एक इंसान की बलि दी जाती है। तो अब की बार हर घर से एक जना जाता है। अब मेरा तो एक लौता बेटा है, वही मेरा सहारा है और आज मेरे बेटे की बारी है कि वहाँ जाने की, उस बलि पे चढ़ने की। तो मैं इसलिए ये सब उसके लिए ही बना रही हूँ खाने के लिए, और रो इसलिए रही हूँ क्योंकि वो आज मेरा वही एक सहारा है, वो चला जाएगा। तो बोलता है बुढ़िया माई से कि बुढ़िया माई अगर तुम मुझे पेट भर के ये खिला दोगी तो तुम्हारे बेटे की जगह मैं चला जाऊँगा। वो बोलते है कि खाना तो तू खा ले, लेकिन ऐसे किसी और के बदले कौन जाता है? वो बोलता है नहीं नहीं मैं चला जाऊँगा, तू बस मुझे भर, पेट भर के खाना खिला दे। वो खिला देती है उसको खाना। उसके बाद में वो सो जाता है। जब राजा के सिपाही आते हैं कि हाँ भाई उसको आवा में ले जाने के लिए, उसकी बलि देने के लिए, तब वो वहाँ से उसको उठाती है। तब वो उसको साथ जाता है। उसको बहुत मन में भी लगता है कि हाँ मैं अपने बेटे की जगह किसी और के बेटे को भेज रही हूँ। वो बोलता है बुढ़िया माई तू चिंता मत कर, कोई दिक्कत नहीं है, तो कुछ मुझे कुछ नहीं होगा और तेरा बेटा बिल्कुल ठीक है, उसको घर, वो घर में है, मैं जा रहा हूँ। वो जाता है वहाँ पे, उसको बिठा दिया जाता है, उसके ऊपर आवा में पूरा वो करके बर्तन वर्तन पकने के लिए रख दिए जाते हैं। अब आवा को पकने में भी काफी समय लगता होता है, लेकिन क्या होता है वो अंदर वो तो वैसे ही बैठ जाता है अपने तिल और चावल बिठा के बिछा के कि हे चौथ माता, अगर मेरी माँ ने मेरी आयु वृद्धि के लिए, मेरी तरक्की के लिए अगर कभी व्रत रखे हो तो उसके फल से मैं यहाँ से जिंदा बच के निकल जाऊँ। तो क्या होता है कि अब एक बंदा बोलता है कि अब मुझे तो क्या कहते हैं जो लोटे, जो लोट होते हैं कुम्हार के यहाँ पे, मुझे वो चाहिए। कहता है नहीं अभी तो वो पकने में समय लगेगा, अभी आवा में रखा हुआ है। लेकिन वहाँ पे जाके जब वो लोग देखते हैं तो आवा तो तैयार हो जाता है उस समय से पहले जिसमें वो हमेशा हुआ करता था। तो बोलते भाई अब की बार तो बड़े जल्दी तैयार हो गया। वो जैसे ही उसमें से बर्तन निकालने शुरू करते हैं उसमें से आवाज आती है, अरे भाई धीरे धीरे निकालो। वो सब डर जाते हैं कि अरे इसके अंदर से ये आवाज कैसे आ रही है, इसके अंदर कोई भूत है क्या है। जब वो धीरे धीरे सब कुछ हटाते तो उसमें से वो लड़का वापिस आ जाता है। वो कहते हैं तू जिंदा कैसे निकल गया इसके अंदर से। तो फिर वो सारी वो उसको जो सिपाही है वो पकड़ के राजा के पास ले जाते हैं। फिर वो राजा के सामने वो सारी बात बताता है कि जो मेरी माँ है वो हमेशा तिलकुटा बना करके हर चौथ का व्रत किया करती थी मेरे आयु वृद्धि के लिए, तो उसके प्रताप से ही आज मैं इसमें आवा में भी बच गया हूँ। तो जो राजा होता है वो जो अपनी जो बेटी जो राजकुमारी है उसका हाथ उसमें दे देता है और बहुत सारा धन दौलत देके उसको वहाँ से विदा करता है। वो लड़का उसको लेके आता है अपने गाँव में अपनी माँ के पास में, और वहाँ पे फिर जब वो नगर के बाहर होता है तो काफी सारे पड़ोस ने वो बोलते हैं अरे तेरा तो बेटा आ गया, तेरा बेटा आ गया। वो बोलती है हाँ कहाँ मेरा बेटा आ गया, तुम लोगों ने तो उसको भड़का भड़का के मेरे यहाँ से भिजवा दिया, मैं अच्छे व्रत रखती थी उसके लिए और तुम लोगों ने भड़का दिया, नहीं नहीं तेरा बेटा आ गया। वो देखती है बहू बेटे को देख के बहुत खुश होती है और फिर चौथ माता का धन्यवाद करती है और उसके बाद में फिर बहुत ही सुंदर तरीके से पूरे नगर में उसके शादी का उद्यापन करती है अपने बेटे के विवाह का। तो जब से ही माना जाता है कि ये रीत चली आई है कि जब भी बेटे का विवाह हो या फिर आपके घर में लड़का हुआ हो तो ये उद्यापन किया जाता है। तो ये है चौथ माता की कहानी, चौथ माता की जय हो। और इसके बाद में आप गणेश जी की कहानी भी ज़रूर सुनिए और उसके बाद में जो आपने हाथ में दूब लिया हुआ है, तिलकुटा लिया हुआ है कहानी सुनते समय, वो आप अपने पल्ले को गांठ लगा लीजिए। कहानी सुनने के बाद में आप पहले बायना ज़रूर निकालिए। बायना प्रति वर्ष निकलेगा, हमेशा आप बायना निकालिए। बायना जैसे कैसे कैसे निकालना है वो मैंने पिछले वीडियो में बताया हुआ है, वो आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। और बायना निकालने के बाद में अगर आप नहीं रह सकते हैं तो आप चाय वगैरह लेना चाहें तो ले सकते हैं, फ्रूट लेना चाहें तो वो आप ले सकते हैं। और उसके बाद में लेकिन आपने अन्न बिल्कुल भी ग्रहण नहीं करना है, वो आप रात को जब चंद्र उदय होगा, उनको अर्घ दे करके जो आपने अपने पल्ले में तिलकुटा बांधा है, उनको चढ़ा करके उसके बाद में ही आप अपना जो व्रत का पारायण करेंगे। लेकिन सबसे पहले एक बहुत महत्वपूर्ण बात कि जब भी आप अपना व्रत खोलेंगे, सबसे पहले आपने तिलकुटा ही खाना है। आपने तिलकुटा ग्रहण करने के बाद ही जो भी आपने खाना बना है वो आप खाएँगे। तिलकुटा लेना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये जो व्रत होता है, यह पूरा नहीं माना जाता। तो दोस्तों, अगर मैं आपको अच्छी जानकारी दे पाई हूँ, आपको आज का मेरा ये वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आप लोगों में से कितने लोग हैं जो ये सकट चौथ का व्रत करते हैं और कैसे करते हैं। अगर जो मैंने आपको बताया, अगर उसमें से कुछ अलग है तो मुझे वो भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसे मेरे वीडियोस को देखते रहिएगा। मिलते हैं नई वीडियो में दोस्तों। नमो नमः।